प्रोग्राम तो स्वैप तो गिवन नंबर्स ठीक है अब मेन मतट बालना लेते हैं फेले हाँ हाँ अब हम स्कैनर से इन्पुट लगें इसलिए हम अब्जेक्ट बना देते हैं हाँ स्कैनर अब्जेक्ट बना ले प्रोग्राम अब्जेक्ट इस एक्वल तो नीव स्कैनर system.inp तो नंबर पार्वर्याबल अ तिक है हम एक अंदर लेल स्कैनर इन्पूट अहाँ sc.nextint ये एक इंदर नमबर चला गया अब दूसरा इंपूट करने दर बोलते रहे enter number for variable b variable b अब लेंगे next अब हमने दो ले ले integer अब हमको उसको swap करना है हाँ swap करना है तो हम जो पहला integer हमने लिया है वो हम तीसरे में store कर देंगे अच्छा अच्छा अब हम दूसरा जो इंटीजर है हम उसको value हम first में डाल देंगे अच्छा उसका value a में डाल देंगे ठीक है अच्छा मतलब तेरा c लेने का मतलब purpose यह था कि a का value b का value a में डालेगा तो a का value रहना चाहिए वो b का value c हो जाएगा हाँ ठीक है ठीक है अब b के अंदर हम को a की value डालनी है पर वो a की value अब c में store हो रहे इसलिए हमने पहले ही एक variable c declare किया हाँ तो अब b के अंदर c की value चलागी मतलब a की value चलेगी original जो a की value थी वो b में चले गई ठीक है ठीक है ठीक है अब हम print कर देते हैं हाँ हम यहा लिखते हैं अब यह आरा ए बिल वेरेवल ए वेरेवल ए और फिर यहां पर एक वेडियो प्रिंट कर देंगे ना हाँ ए डाल देंगे प्लस ए अब हम मुश्को आपसा एसा ठीक है अब हम मुश्को आपसा एसा ठीक है अब बी वेरेवल वेरेवल बी बस बैल्यूस चेंज हो गये हाँ वेल्यूस मतलब वो इंटरेचेंज हो गए तो यहाप ऐसा लिग दे अब लोग यह इस ने रिखा ने रिखा ने अब पे system.out.printl and variable a उसके उपर एक लाइन लिग दे यह तिया है वर्यों नंबर्स अटर श्वैपिंग क्या बोल रहा है । फिर्वों से अबर्स आप्र स्वापिंग नंपर आप्टर श्वैपिंग हां एसा लिग दे? थिक है नंबर्स अक्टर श्वैपिंग हां हां वो ऊपर का प्रिंट्र प्रिंट पिर्न परलदे है हां और प्रेंट कर देते हैं वारना फिर वो नेक्स तायल में कला देते हैं दिखने में अच्छा होता है ठीक है अब अब रन करके देखते हैं ठीक है अब अब ले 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 अवार थे ले ले लिते हैं यह और वियरबल अ में लगा है और वियरबल फियम स्वेरी अच्छा